नमस्कार दोस्तों आप जो ये गाड़ी देख रहे हैं ये महिंद्रा का सुप्रो प्रॉपेट रख है इसमें LX और VX ऐसे दो टाइप साते है तो हम VX मॉडल देखने वाले जानेंगे इस गाड़ी में क्या-क्या ने फिचर से डिटेल में जानेंगे वीडियो को लाश्ट इस का इणे हैं अलग इसे साइड में आंको यहाप और परॉप्रो प्रॉपिट्र रखाएं भेजिंग फिर से डेखने को मिलेगा जो काफी अच्छा दिखता है इसका लूग रिख्लेक्टर देखे रखा है। चलो बात करते हैं, को डॉट राइवर साइड के क्या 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 आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे देखे हैं एक च्छोटा सा वीर देखने को मिलेगा। जो की इसमें Maxi और Mini ऐसे दो टाइप साथ है इसलिए यहां पर Mini है तो Mini का option आपको है कि देखने को मिल जाएगा जैने उसके बार इसको मैं थोड़ा open कर लेता हूँ को ड्राइवर साइड में आपको कहके देखने को मिलेगा को ड्राइवर साइड में आपको हैंडल डोर उपर उपर नीचे करने के लिए यह options देखे रखे और यहां पर आप इसको speaker भी fit करवा सकते हो यह महिंद्रा के तरफ से इन्होंने ऐसे सेरीज में दिया है यहां पर fit कर करें तो ड्राइवर प्लस वन इसकी सेटिंग कैपेसिटी है लेकिन इसमें तीन लोग आराम से बैठ सकते है फ्लैट सीट है वाक फ्रू कैविन है यहां पर आपको एक छोटा सा ग्लोव बक्स देखने को मिलेगा यहां पर आपको कुछ सामान रखने का रहेगा तो आप य हु अगर यहां पर आपको तेरा इंच का टैर साइज मिलेगा ममें आपको बैजिंग देखने को मिलेगा यहां पर आपको टेल लेंज के ऑप्शन देखने को मिलेंगे दो पार्किंग सेंसर आपको देखने को मिलेगे स्टेपनी जो है यहां पर माउंड करके रखा है एक्जास्ट पाइप बैक साइड में ही देखे रखा है देन उसके बाद ड्राइ सब से पहले इसको open करने के बाद। युको पाउर का बटन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। चलो मैं इसके मीटर अन करके देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको टाइमिंग उसके नीचे फ्यूल और यहाँ पर दिखाएगा। स्टेरिंग जो है, इसका स्टेरिंग का लूप कुछ इस तरीके से आपको देखने को यहाँ पे मिल जाएगा, जो काफी बढ़िया सा है, देन उसके बाद आपको यहाँ पे इसमें और फारवर्ड और रिवर गेर्बॉक्स देखने को मिल जाएगा, देन उसके नीचे आपक को ड्रावर साइड में आपको छपचा सा हैंडल मिलेगा ऊपर चटने के लिए, और जो बैक साइड का और विंडू है, नोने पूरी कोशिश की है, चलो अभी बात करते हैं, आपको और क्या-क्या इसमें देखने को मिलेगा, तो नीचे अगर आप धोड़ा जाओगे, तो तो आपको यहाँ पे दो bottle holder देखने को मिलेगे, जिसमें आप bottle hold कर सकते हो, यहाँ पे आप mobile रख सकते हो, उसी के उपर आपको एक छोटा सा 12 वैट का accessory socket भी देखने को मिलेगा, उसी के side में आपको बटन लगाने का additional बटन लगाने का option भी देखे रखा है, यहाँ पे आपको हजार बटन का option मिलेगा, parking lights कुछ लोग इसको बोलते है, चलो अभी बात करते हैं, main topic के उपर, तो company जो है आपको 23.30 का mileage claim करती है, और इसका जो power है, आपको 19.4 kilowatt इतना आपको power देखने को मिल जाएगा, बचपन न्यूटिक मिटर आपको torque मिलेगा maximum, और जो इसका turning radius है, 8.8 मिटर इतना आपको turning radius में देखने को मिलेगा, बात करते हैं, इसकी hillbase की, तो 1950 mm का आपको इसको hillbase देखने को मिल जाएगा, VX model में आपको payload capacity मिल जाएगा 900 किलो, और LX में आपको मिलेगा 800 किलो, दोस्तों आपको इसमें number of cylinder 2 देखने को मिलेगे, और deployment capacity जो है, 909 CC का इ पुने city में इसका price चालो है 6,10,000 रुपे, state-wise ये थोड़ा बहुत कम जादा हो सकता है, इस गाड़े में आपको max speed 70 इतना देखने को मिलेगा, और जो इसका warranty है, तीन साल या फिर 80,000 किलो मेटर का आपको इसका warranty देखने को मिल जाएगा, हमने जिस गाड़े का review किया है, डिजल में गाड़े आता है, और डिजल टैंक का capacity आपको 13 लिटर इतना देखने को यहाँ पे मिल जाएगा, चलो अब आज के लिए बस इतना ही, बिलते हैं, अगली वीडियो तो प्तिक लिए बाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबा